जय हिंद एवरीवन। सो आप सभी का जो air force phase 2 की प्रक्रिया है वो कुछ दिनों बाद चालू हो जाएगी, क्योंकि अभी आपका सिर्फ रिजल्ट ही निकला है। बाकी अभी तक आपका जो फेज़ टू कब से चालू होगी, किस डेट से होगी, ये तो अभी तक दिया नहीं है। बट I hope जल्द ही आपको आपका जो डेट है वो मिल जाएगा। जब लास्ट, जब हम दिए थे 2023 का फर्स्ट इंटेक, उस टाइम पे क्या होता है, जिस दिन रिजल्ट आता था ना उसी दिन आपको पता चल जाता था कि आपका जो नेक्स्ट जो फेज़ टू है, फेज़ टू की जो प्रोसेस है वो कब से शुरू होगी, ठीक है। और तब के टाइम पे एसआरटी होता था। एसआरटी का फुल फॉर्म होता है सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट, जिसमें आपको आ, आ, कुछ इमेजिनरी रिएक्शन रहता था, माने सिचुएशन देते थे और उस टाइप पे आपका जो आइडियल रिएक्शन है वो वहाँ पर पूछता था, ठीक है। तो काफ़ी लड़के उसमें छटते थे, बट अब वो है नहीं। तो पूरा पूरी जो फेक फोकस है वो होता है जीडी पे। जीडी यानी ग्रुप डिस्कशन। जीडी में दो चीज़ होता है, एक होता है राइटिंग, एक होता है स्पीकिंग, ठीक है। आप एटलीस्ट राइटिंग अपना बढ़िया करो। अगर आपको लगता है कि आपका स्पीकिंग में दिक्कत है तो आपको जेन्युइन अपना जो राइटिंग है वो बढ़िया करना पड़ेगा। राइटिंग कब बढ़िया होगा? जब आपका लिखने का लिखना आता है। सेकंड, आप, आप पे उस कंटेंट के बारे में नॉलेज है, ठीक है, आपके उस कंटेंट के बारे में नॉलेज है। प्रीवियस ईयर में जितने भी जीडी टॉपिक्स आए हैं लगभग लगभग 80 टू 90 परसेंट जो है मेरे चैनल पे ऑलरेडी दिया हुआ है कि कौन कौन से आए हैं, आप जाकर देख सकते हैं। मैं फिर से दोबारा एक बनाऊंगा। मैं आज नॉर्मली पांच टॉपिक के बात करूंगा जो कि इस किताब से है। आप सभी को पता होगा ये एसएसबी की जो किताब है, ठीक है, सी डी एस एन डी ए के बाद जो इंटरव्यू होता है उस, उसमें एसएसबी आता है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं इस एसएसबी वाला जो किताब है इससे पांच टॉपिक बताऊंगा जो आप जरूर करके जाए। उनमें से एक जो है वो ऑलमोस्ट जितने भी इंटेक होते हैं, जैसे 2023 का फर्स्ट इंटेक हुआ था, सेकंड इंटेक हुआ था, फिर 24 का फर्स्ट इंटेक हुआ, ये वाला 25 का इंटेक है, तो उसमें आता है। तो उसमें पांच टॉपिक कौन कौन से, यहाँ पर देखिए सर्कल भी किया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा भी और आएगा, नहीं दिख रहा है शायद, ठीक है। तो मैं बोल देता हूँ कि जो पांच टॉपिक है उनमें से जो पहला है वो है goods and services tax in India, GST, यानी आपको जीएसटी के बारे में नॉलेज होना चाहिए। सेकंड जो है वो है जुवेनाइल क्राइम, क्या है, जुवेनाइल क्राइम। थर्ड जो है वो है आपका सेक्स एडुकेशन। फिफ्थ जो है इसरो वर्सेस नासा, यानी achievements of ISRO and NASA, but differentiation between ISRO and NASA. And the most important part is, the most important topic is women empowerment, women empowerment. तो कौन कौन से बोले, जीएसटी यानी goods and services tax in India, juvenile crime, sex education, NASA versus ISRO, and the main thing is women empowerment, ठीक है। तो आपको ये पांच टॉपिक जो मैंने दिया हूं, तो आप कोशिश करो, आपको जितना भी आता है एग्जिस्टिंग नॉलेज, दो लाइन, पांच लाइन, चार लाइन, जितना भी आता है, आप इस एग्जिस्टिंग नॉलेज के बेसिस पे आप कितना लिख पा रहे हो आप पहले कोशिश करो। फिर आप इस टॉपिक सब के बारे में गूगल पे पढ़ो, यूट्यूब पे देखो, फिर एक आपको आइडिया मिलेगा, फिर उस आइडिया का बेसिस पे आप फिर से लिखने की कोशिश करो। और अगर टाइम की बात करूं तो वहाँ पर 10 मिनट देते हैं, बट अगर आप बिगिनर हो, अभी तक आप नहीं लिखें, तो टाइम टाइम के लिए खुद को मत बांधो, आप आराम से 20 मिनट 25 मिनट लगाकर अभी लिखो। क्योंकि पहले पहले अगर आप सोचोगे कि नहीं 10 मिनट में मुझे लिखना है तो थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है, आपको डीमोटिवेट भी फील हो सकता है अगर आप इन केस नहीं सके तो, ठीक है। इसलिए कोई अभी घबराना है नहीं, अभी सामने ही डेट नहीं दिया है।
और इसको तैयारी करने में भी ज़्यादा देरी, ज़्यादा दिन नहीं लगता, उतना टफ नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बहुत टफ लेवल का एग्ज़ाम है या फिर बहुत टफ लेवल का जो प्रोसेस टू है, ऐसा नहीं है, ठीक है। खुद पे जो मेन चीज़ होता है वो होता है भरोसा। अगर तुम में भरोसा है कि yes you can do it, then definitely you can do it. क्योंकि जीडी के अगर मैं अपना पर्सनल बोलूँ तो मैं ज़्यादा अच्छे से बोल नहीं पाया था, मुझे पता है, मुझे डीमोटिवेट फील हो रहा था जब ख़त्म हुआ ना, लग रहा था कि यार नहीं होगा, नहीं होगा, ठीक है। बट लिखने का अगर बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया से लिखा था मैंने, ठीक है, काफ़ी बढ़िया से ही लिखा था, बट हाँ उतना अच्छा से बोल नहीं पाया था। तब समझे कि बोलना और लिखना में से एटलीस्ट तुमको एक चीज़ तो बढ़िया करना ही पड़ेगा, ऐसा ना हो कि दोनों बेकार है, ठीक है। और बोलने के लिए भी मैं अगर बोलूँ तो कम बोलो, लेकिन हाँ कुछ तो बोलो, बस यही चीज़ है, कुछ बोलना पड़ेगा, दो लाइन बोलो लेकिन हाँ बोलो, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ और जानना हो जीडी टॉपिक के बारे में, आप ज़रूर मुझे कमेंट करें, आपका कमेंट का रिप्लाई दूंगा या फिर वीडियो बना के आपको बताऊंगा। और धीरे धीरे फेज टू रिलेटेड और भी वीडियो आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, good bye and take care.